नमस्कार, NBC 24 देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अभिषेक। देखिए, लगातार जिस तरीके से bpsc द्वारा शिक्षक बहाली को देखते हुए परीक्षाएं ली जा रही है, इसी बीच थर्ड फेज की बहाली को देखते हुए बीते दिनों परीक्षा ली गई थी। अब जाकर लगातार अभ्यर्थियों को फोन जा रहे हैं और फोन कॉल कर जो दलाल हैं, जो माफिया हैं, वो यह साफ कहते हुए नजर आ रहे हैं कि इतना पैसा तुम दोगे तो मैं तुम्हें पास करवा दूंगा, जिसके बाद तुम शिक्षक बन जाओगे। कहीं ना कहीं इसके बाद अब जाकर सवाल उठाए जा रहे हैं लगातार आयोग पर। ऐसे में अभ्यर्थियों के द्वारा कई सारे सवाल पूछे जा रहे हैं। कहा यह जा रहा है कि dataleak हुआ तो आखिरकार कैसे हुआ। बार बार लगातार जिस तरीके से कॉल आ रहे हैं, इस बीच लगातार जो है कहीं ना कहीं अभ्यर्थियों के द्वारा कई सारे सवाल उठाए जा रहे हैं। बिहार लोक सेवा आयोग की शिक्षक बहाली परीक्षा के बाद अभ्यर्थियों को फर्जी कॉल्स आ रहे हैं। कॉल करने वाले खुद को अधिकारी बताकर अभ्यर्थियों से पैसे की मांग कर रहे। आयोग ने हेल्पलाइन नंबर जारी कर चेतावनी दी है कि ऐसे कॉल से बचे और किसी को भी कहीं ना कहीं पैसे ना दे। बिहार लोक सेवा आयोग यानी कि bpsc की तीसरी चरण की शिक्षक भर्ती परीक्षा के बाद अभ्यर्थियों को फर्जी फोन कॉल लगातार आने लगे हैं और ऐसे में कॉल करने वाले खुद को लगातार आयोग के अधिकारी बता रहे हैं। आयोग के लगातार कहीं ना कहीं अधिकारी बताते हुए पैसे की मांग कर रहे हैं और ऐसे में पैसे ऐंठने की कोशिश लगातार करते हुए नजर आ रहे हैं। अभ्यर्थियों का कहना है कि कॉल करने वाले के पास उनका कहीं ना कहीं सारा डेटा है, ऐसे में जिससे कहीं ना कहीं उन्हें यकीन हो जाता है कि कॉल आयोग से ही आया है। अब आयोग ने हेल्पलाइन नंबर जारी कर ऐसे फर्जी कॉल से सावधान रहने की अपील की है। ऐसे में देखा जाए तो जिस तरीके से bpsc की तीसरी चरण की शिक्षक भर्ती परीक्षा खत्म हो चुकी है और रिजल्ट का इंतजार लगातार अभ्यर्थी कर रहे हैं। इसी बीच कई अभ्यर्थियों को ऐसे फोन कॉल आ रहे हैं जो खुद को bpsc अधिकारी बताकर रिजल्ट में पास कराने के नाम पर पैसे ऐंठने की बातें कर रहे हैं, पैसे की मांग कर रहे हैं। ये फर्जी अधिकारी अभ्यर्थियों को उनके नाम, माता पिता का नाम, पता, जन्मतिथि जैसे निजी जानकारी बताकर उनका विश्वास जीत ले रहे हैं। फिर कहते हैं कि कुछ नंबर कम होने के कारण उनका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। इसके बाद वो रिजल्ट में नाम सुनिश्चित कराने के लिए साठ हज़ार से अस्सी हज़ार रुपये तक की मांग करते हैं। इधर अभ्यर्थियों का कहना है कि जिस तरीके से जालसाज जो हैं उनके पास उनका सारा डेटा है, नाम, पता, विषय जैसी सारी जानकारी उन्हें बता दी जाती है। यहाँ तक कि पहली पसंद का जिला क्या भरा है यह भी बता देते हैं। वहीं फर्जी कॉल की शिकायत मिलने के बाद bpsc ने हेल्पलाइन नंबर जारी किया है। आयोग ने कहा है कि अगर किसी भी अभ्यर्थियों को ऐसा कॉल आएगा या फिर मैसेज आएगा तो हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर सूचना दे सकते हो। अभ्यर्थी ऐसे में आयोग ने अभ्यर्थियों को ऐसे फर्जी कॉल से सावधान रहने की सलाह भी दे डाली है। साथ ही चेतावनी दी है कि अगर कोई भी अभ्यर्थी या अभिभावक इस तरह के लालच में आकर किसी को पैसा देते हैं या फिर ऐसी अफवाह फैलाते हैं तो उनके ऊपर जो है आयोग की सभी परीक्षाओं से प्रतिबंधित करते हुए कहीं ना कहीं कार्रवाई की जाएगी। ऐसे में आयोग ने कहा है कि परीक्षा में लालच देकर सफल कराने का दावा करने वाले के खिलाफ परीक्षा संचालक अधिनियम उन्नीस सौ इक्यासी के तहत कार्रवाई भी की जाएगी। जिस तरीके से हमने आपको बताया था, इसको देखते हुए जो अध्यक्ष हैं bpsc के रवि manubhai, परमार, उन्होंने कहा है कि अभ्यर्थियों को ऐसे फ़ोन कॉल से बचना चाहिए और उन्हें भी ऐसी शिकायत आ रहे हैं और ऐसे में यह साइबर माफिया की ओर से ठगी की जा रही है और इससे अभ्यर्थियों को बचना चाहिए। आयोग ने इस संबंध में अभ्यर्थियों के लिए हेल्पलाइन नंबर के साथ साथ तमाम अनेक जानकारियां दी हैं और ऐसे में इन सब से देखा जाए तो बीच उठकर एक सवाल आता है कि जिस तरीके से जालसाजों के पास अभ्यर्थियों का सारा डेटा पहुंचा तो कैसे पहुंचा, क्या dataleak हुआ है? ऐसे में जिसका जवाब फिलहाल आयोग के पास भी नहीं है। लगातार सवाल उठ रहा है और कहीं ना कहीं यह सवाल बिहार में लगातार उठते हुए नजर आ रहा है, अभ्यर्थियों के द्वारा उठाया जा रहा है और अभ्यर्थी साफ कहते हुए नजर आ रहे हैं कि आखिरकार हमारा इतना तमाम पर्सनल डेटा पहुंचा माफिया के पास तो कैसे पहुंचा। और भी तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ। कैमरे हमारे सहयोगी विकास हैं। अब देखने वाली बात यह हो कि आयोग के लोगों ने ही dataleak किया या फिर बाहर से किसी ने गेम खेला। बहुत बहुत धन्यवाद।